नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत करती हूँ अपने चैनल पे। अभी लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया है कि इंसुलिन का क्या काम है, बॉडी में जब ये कम हो जाता है तो क्या क्या इफ़ेक्ट पड़ते हैं इसके बॉडी में क्या क्या प्रॉब्लम आती है हमारी बॉडी में। थोड़ा सा एक ओवरव्यू दे देती हूँ। इंसुलिन पैनक्रिया से सिक्रीट होता है। हमारी जितनी भी शरीर में जो हमारी कोशिकाएँ हैं, जो हमारे सेल हैं, उनको ये ऊर्जा प्रदान करता है। अगर इसमें कमी आ जाती है तो वो ऊर्जा हमारी ब्लड में ग्लूकोज की फॉर्म में तैरती रहती है। आठ आपको एक आठ ऐसे पॉइंट बताऊँगी जिनको आप अपनी डाइट में इंक्लूड कर लेते हैं तो आप इंसुलिन को स्वतः ही बढ़ा लेंगे, साथ में diabetic का जो खतरा आपका बढ़ गया है उसको भी रिवर्स कर लेंगे। पॉइंट नंबर एक, एक्सरसाइज। आपका इंसुलिन कम हो गया है इसलिए आपके बॉडी में जो ग्लूकोज है वो एनर्जी में कन्वर्ट नहीं हो पाया है, इसलिए आप एक्सरसाइज जब करते हैं तो जो ग्लूकोज है उसे आप बहुत एक्सरसाइज करके निकाल सकते हैं पसीने की फॉर्म में। जब आप एक्सरसाइज करेंगे तो एक्स्ट्रा जो ब्लड के अंदर बहुत ज़्यादा शुगर है वो किसी ना किसी तरीके से एक्सरसाइज में बाहर निकल आएगा और आप diabetic के खतरे से तो बचेंगे ही बचेंगे, प्लस आपका इंसुलिन जो है वो भी बढ़ने की कगार में आ जाएगा। पॉइंट नंबर दो, नींद। जी हाँ, नींद। आप आठ घंटे की नींद को सुनिश्चित कर लीजिए, चाहे कितने भी बिजी शेड्यूल में आप हो, आपका कितना भी ऑफिस का शेड्यूल कितना भी हेक्टिक हो, लेकिन आप अपने आठ घंटे की नींद को इग्नोर ना करें, क्योंकि आपकी शरीर अगर हेल्दी है तभी आप अपने बाकी के सारे काम को अच्छे से कर सकते हैं। आठ घंटे की नींद को एक स्टडी में पाया गया है, जिन लोगों ने अपनी नींद को आठ घंटे पूरा अच्छे से सोए हैं उनकी टाइप टू diabetic को रिवर्स की ओर देखा गया है, उनके स्ट्रेस लेवल को रिवर्स होते हुए देखा गया है और बहुत महत्वपूर्ण उनके इंसुलिन के लेवल को बढ़ता हुआ देखा गया है। इसलिए आप अपनी आठ घंटे की नींद को ज़रूर सुनिश्चित करें, उसे पूरा कंप्लीट करें। पॉइंट नंबर तीन, तीसरे पॉइंट में मैं आपसे कहूंगी कि आप अपनी डाइट से जंक फूड को बिल्कुल अवॉइड कीजिए और soda drink, Pepsi, Coca Cola, इसके अंदर अपने आप में बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में शुगर होता है। मान के चलिए आपके बॉडी में इंसुलिन की कमी है और कमी के कारण वैसे ही आपके शरीर में, आपके ब्लड में बहुत मात्रा में शक्कर भरी पड़ी है ग्लूकोज की फॉर्म में, आप ऊपर से ड्रिंक पीकर उसको और क्यों बढ़ा रहे हैं? इसलिए कोशिश करें कि ये ड्रिंक जो बाहर का है उसका इंटेक बिल्कुल ना करें, वरना बहुत बुरी कंडीशन में आप जा सकते हैं। आप जब इसको बंद करेंगे, आप नॉर्मल पानी पीजिए, आप नारियल पानी पीजिए, आप मॉर्निंग में नारियल नारियल पानी पीजिए। नारियल पानी को भी मैं बहुत ज़्यादा रिकमेंड रात में नहीं करूँगी। अर्ली मॉर्निंग खा, खाली पेट आप इसको आ, इसका इंटेक कीजिए। छाछ, गर्मियाँ हैं, छाछ को पड़ा पीजिए, बहुत अच्छा ड्रिंक है ये। और सादा पानी लीजिए, नींबू पानी लीजिए, बहुत कुछ है इन ड्रिंक के अलावा। आप जब जब आप इन्हें हटाएंगे तो आपको बाकी सारे ऑप्शन नज़र आएंगे। पॉइंट नंबर चार, फाइबर। फाइबर का इंटेक बढ़ाइए, फाइबर को इंक्लूड कीजिए अपने डाइट में, क्योंकि आपके शरीर में गंद शक्करनुमा गंदगी भर गई है, आप उसकी सफाई, फाइबर क्या करता है, हमारी बॉडी को अंदर से क्लीन करने का भी काम करता है, हमारी आंतों को क्लीन करता है फाइबर। फाइबर फाइबर से फाइबर से रिलेटेड जितने भी फ्रूट्स हैं, जितनी भी डाइट, जितने भी फूड हैं, आप उनका इंटेक बढ़ाइए। आप चोकरनुमा रोटी खाइए, आप ज्वार की रोटी खाइए, आप बाजरे की रोटी खाइए, आप फाइबर का इंटेक बढ़ा लीजिए। पॉइंट नंबर पाँच, प्रोटीन का इंटेक बढ़ाइए। प्रोटीन का इंटेक कैसे बढ़ाएंगे आप? आपको अच्छा प्रोटीन लेना है, नॉन वेजिटेरियन से आपको आपको वैसे भी diabetic है, आप नॉन वेज के प्रोटीन के चक्कर में ऐसा ना हो कि आप उसके नॉन वेज के टॉक्सिक भी अपने अंदर भर लें, इसलिए आप इस तरीके का प्रोटीन नहीं, बहुत साफ सुथरा प्रोटीन लीजिए। आप दालें, बीन्स, इन सब में बहुत अच्छी मात्रा में प्रोटीन तो होता ही होता है और आपको बहुत ऊर्जावान रखती हैं ये सारी चीज़ें। आप दालों का इंटेक बढ़ा दीजिए, क्योंकि बॉडी में पहले से ही कार्बोहाइड्रेट बहुत भरा हुआ है। आप कार्बोहाइड्रेट को पीछे रखिए, फैट नुमा चीज़ों को पीछे रखिए, आप प्रोटीन को खाइए, दालें खाइए। पॉइंट नंबर छः, भिंडी, ओकरा। भिंडी इतनी फ़ायदेमंद है diabetic के लिए, खासकर कि diabetic टू के लिए। टाइप टू diabetic में भिंडी के अंदर एक स्टार्च नुमा एक ऐसा एलिमेंट होता है जो स्टडी में पाया गया है कि अगर हम भिंडी को अच्छी मात्रा में लेते हैं तो फाइबर के साथ साथ ये हमारे बॉडी में टाइप टू डायबिटीज़ को रिड्यूस करने की पावर और इसके अंदर ये क्षमता है। तो भिंडी को इंक्लूड कीजिए अपनी डाइट में। पॉइंट नंबर सात, भरपूर मात्रा में ब्रोकली ब्रोकली जिसको हम हरी कलीफ्लावर भी कहते हैं, गोभी कहते हैं, जो ग्रीन कलर की होती है उसे ब्रोकली बोलते हैं। वैसे आप ग्रीन कलर की जो हमारी गोभी है, ब्रोकली को इंटेक बढ़ा दीजिए अपनी डाइट में। ब्रोकली के अंदर कुछ ऐसे एलिमेंट्स हैं, कुछ ऐसे तत्व हैं जो हमारे टाइप टू diabetic को रिड्यूस करते हैं और हमारे Insulin Harmone को अपने आप से ये बढ़ा देते हैं। इसलिए ब्रोकली को ज़रूर इंक्लूड कीजिए अपनी डाइट। पॉइंट नंबर आठ, भाई देखिए आपका टाइप टाइप टू diabetic बढ़ गया, बढ़ी बढ़ी रहा है, है ना। हर चीज़ आपकी बॉडी में बढ़ रही है, जैसे कि आपकी बॉडी में ग्लूकोज का लेवल बढ़ा हुआ है, आपकी बॉडी में बहुत मात्रा में शुगर तो है ही है, कार्बोहाइड्रेट वसा क्योंकि एनर्जी में कन्वर्ट नहीं है वो भी है। तो आप कर क्या सकते हैं कुछ और, आपके पास इतना, अब आप कुछ और नहीं बढ़ा सकते अपनी बॉडी में, तो घटाना क्या है, वजन घटाना है आपको। आप अपने वजन को बिल्कुल भी बढ़ने ना दें। आप, आपको जो बीएमआई है, आप देखें कि अपने बीएमआई से आप मोटापे की ओर तो नहीं जा रहे हैं। आप अपने बीएमआई को देखकर अपने वेट को कंट्रोल करने का पूरा पूरा प्रयत्न कीजिए। एक्सरसाइज कीजिए, खूब एक्सरसाइज कीजिए, सुबह कीजिए, शाम कीजिए, और इंसुलिन तो टाइप टाइप टू diabetic तो रिड्यूस हो ही जाएगी एक्सरसाइज से, सारी गंदगी बाहर निकलेगी और उसके बाद आप देखेंगे कि आपका इंसुलिन का लेवल भी बढ़ गया है। ये वीडियो बहुत फ़ायदेमंद रहा होगा आपके लिए। अगर अच्छा लगा है तो कमेंट करके मुझे बताइए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए मुझे, और मुझ, मेरे वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं अपने वीडियो में बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो में बनाती हूँ और आपको कोशिश करती हूँ कि एक आसान भाषा में बहुत कॉम्प्लिकेटेड चीज़ों को बहुत ईजी भाषा में समझा सकूँ। Thank you so much.